Hello everyone, this is Rupesh Mishra and I welcome you all to your channel that is mathvath. देखिए, BSc PCM के साथ जो आगे आपको क्या करियर ऑप्शन चूज़ करना है और कैसे करना है, कुछ आपके कमेंट्स हैं जिसको लेकर के मुझे ये वीडियो देनी थी। तो क्या करना है, कैसे करना है, चलिए डिस्कस करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो कुछ लोग BSc जिनकी लास्ट जो सेमेस्टर है उसमें कोई ना कोई एक कॉम्बिनेशन बचा होगा, फिजिक्स प्लस केमिस्ट मैथ्स बचा होगा, या आपका फिजिक्स प्लस केमिस्ट्री भी लेते हैं, कुछ मैथ्स छोड़ देते हैं, कुछ लोग केमिस्ट्री प्लस मैथ्स भी लेते हैं, ठीक है। तो जो लास्ट सेमेस्टर्स में जो आपके दो सब्जेक्ट्स होंगे आप उनसे कुछ आगे बढ़ सकते हैं। लाइक कुछ लोग तुरंत के तुरंत इसी के साथ साथ बीएड कर लेते हैं, प्लस बीएड, ठीक है। तुरंत तुरंत अगर ये बीएड करते हैं तो वो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर यानी क्लास नाइन्थ टेंथ के एक टीचर बन सकते हैं, ठीक है। अच्छी खासी सैलरी पैकेज भी होता है। यूपी की बात करें तो ऑलमोस्ट सिक्सटी फोर या सिक्सटी फाइव थाउजेंड से स्टार्टिंग होती है। आप नाइन टेंथ को पढ़ाते हैं, ठीक है, और अच्छी खासी सैलरी मिलती है। ये तुरंत आप इसके साथ बीएड करते हैं, बीएड के साथ साथ टीजीटी का एग्जामिनेशन होता है, वो आपको क्वालिफाई करना होता है और फिर उसके बाद आप इसे कर सकते हैं। तो ये करियर ऑप्शन आपका जस्ट BSc के बाद बीएड करने पे और उसके बाद टीजीटी क्वालिफाई करने पे हो जाता है, ठीक है। इसी के साथ साथ अगर आप बीएड या फिर बीटीसी या फिर जैसे बीएड तो एक अच्छी डिग्री मानी जाती है, इसके साथ साथ ही आप बीटीसी कर लेते हो या डीएलएड कर लेते हो, ठीक है। तो बीएड तो सबसे अच्छी डिग्री मानी जाती है। हालांकि अभी तक क्या था, बीएड वालों को सब में मान्यता, प्राइमरी जूनियर और सब में, लेकिन अब बीएड वाले सिर्फ टीजीटी या पी पीजीटी दे पाएंगे। तो बीटीसी और डीएलएड अगर आप करते हो तो नर्सरी और पीआरटी और जूनियर वाले जो आपके एग्जामिनेशन वो भी दे सकते हैं, जो आपका पीआरटी और जेआरटी भी कह सकते हो। तो ये अपना फर्स्ट टू एट तक के बच्चों को पढ़ाने के लिए उसमें हो जाता है। इसकी भी अच्छी खासी सैलरी स्टार्टिंग फोर्टी थाउजेंड के आसपास होती है। तो ये तो तुरंत की बात होगी, आप तुरंत अगर बीएड करते हैं तो आपको कौन सा ऑप्शन मिलता है। अच्छा, कई लोगों ने इसके साथ साथ BSc के साथ साथ क्या चूज़ किया होता है, उनके दिमाग में होता है कि वो प्लस एमएससी कर लें। एमएससी क्या किस में करेंगे, जाहिर सी बात है ये आपकी लास्ट में जो कॉम्बिनेशन सब्जेक्ट है किसी एक में ही कर पाएंगे क्योंकि वो मास्टर्स है। लेट से मास्टर्स ऑफ मैथ्स जैसे मैंने किया हुआ है, मास्टर्स ऑफ मैथ्स आपने कर लिया लेट से, ठीक है, फिजिक्स भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। आपने एमएससी कर लिया, एमएससी के साथ साथ आपको कितने सारे ऑप्शंस हैं। देखिए एमएससी में मैथ्स के दो पार्ट, या तो मैथ्स से आपने किया या तो स्टैटिस्टिक्स से किया, दो पार्ट होते हैं बच्चों। मैथ्स का भी दो पार्ट होता है, लेकिन किसी किसी यूनिवर्सिटी में अवेलेबल होता है, किसी किसी में नहीं। स्टैटिस्टिक्स की बात करें तो वो आपको स्टैटिस्टिकल ऑफिसर और उस टाइप की जो पोस्ट होती है उसमें ले जाता है। बाकी अगर आप सिर्फ मैथ्स की बात कर रहे हैं तो उसमें आपने देखा ही है कि मास्टर कर रहे होते हैं आप, तो इसके थ्रू आप एमएससी करने के साथ ही साथ एमएससी के साथ अगर प्लस बीएड भी है, अगर आप एमएससी के साथ बीएड डाल रहे हैं, मतलब बीएड आपने कर लिया, तो आप एलिजिबल हो जाते हो पीजीटी के लिए। पीजीटी मतलब पोस्ट ग्रेजुएट टीचर, जिसे आप सिंपली लेक्चरर बोलते हो। जब आपने क्लास इलेवन ट्वेल्थ पढ़ा होगा तो जो टीचर पढ़ाते होंगे, अगर आपने गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा है पढ़ा है तो उन्हें लेक्चरर कहा जाता है। वैसे इलेवन ट्वेल्थ पढ़ाने वाले लेक्चरर ही कहलाते हैं, ठीक है। तो जैसा कि मैं आप लोग को पढ़ाने से पहले, मतलब आप लोग Graduation में हो, आप लोग को पढ़ाने से पहले मैं इलेवन ट्वेल्थ को पढ़ाता था, that means I was a lecturer. तो फिलहाल ये तो हो गई इसकी बात। अब आप अगर आपने बीएड तो टीचिंग वाला ऑप्शन हो गया, पीजीटी वाला। अगर आपने एमएससी के साथ आपने नेट या फिर जेआरएफ जिसे बोलते हैं वो क्वालिफाई किया, नेट आप समझते हो नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है फॉर परस्यूइंग पीएचडी। आप इसके जब ये करते हो, क्वालिफाई करते हो, अगर बहुत अच्छी रैंक आती है तो आप जेआरएफ क्वालिफाइड होते हो, थोड़ी सी बेकार रैंक आती है तो नेट क्वालिफाई करते हो। वो रैंक मैटर करता है जब कैसा एग्जामिनेशन आया, उन्होंने कट ऑफ क्या रखा है उस हिसाब से। जो जेआरएफ होता है उसमें आपको अच्छी खासी स्कॉलरशिप मिलती है, लेकिन नेट में नहीं मिलती। नेट में बहुत कम हो सकता है, यूनिवर्सिटी आपको दे दे तो दे दे, नहीं तो हो सकता है ना भी मिले। जेआरएफ में स्कॉलरशिप मिलती है, नेट में नहीं मिलती है, या ना के बराबर मिलती है, बहुत कम मिलती है। तो आप आप पीएचडी जब कर लेते हो तो आपको पता है पीएचडी वाला जो रास्ता है वो आपका या तो आपको प्रोफेसर बना देता है, that means कि आप एक किसी कॉलेज के प्रोफेसर, जैसे कि आप जिस भी कॉलेज में होंगे उसके प्रोफेसर्स आपको BSc की जो टीचिंग करते हैं, जो पढ़ाते हैं आपको BSc की मैथमेटिक्स या BSc की फ़िज़िक्स या BSc की केमिस्ट्री, ठीक है। तो प्रोफेसर वो होते हैं जो Graduation पढ़ाते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ उनके पास पीएचडी डिग्री भी होनी चाहिए, तभी उन्हें प्रोफेसर का दर्जा दिया जा सकता है। केवल पढ़ाना ही नहीं, पढ़ाना ही नहीं कहलाता कि वो प्रोफेसर हैं, ठीक है। सो ये प्रोफेसर हो गया। और आप इसके साथ साथ भाई पीएचडी करते हो तो एक और फील्ड ओपन हो जाता है साइंटिस्ट का, ठीक है। जैसे आपका नासा में पहुंच जाते हैं लोग, इसरो में पहुंच जाते हैं लोग, तो यही एक ऑप्शन होता है इधर से जाने का, ठीक। तो ये तो हो गई बात आपकी एमएससी वाली। अब आपने बीएड किया हुआ था तो पीजीटी जो आप कर रहे हो, अच्छा एक ऑप्शन और रहता है जो ये पीआरटी की बात आप कर रहे हैं, पीआरटी या फिर और यूपी की बात करें तो वहाँ सब जगहों पे आपने बहुत ज़्यादा फेमस नाम सुना होगा टीईटी, यूपी टेट या फिर सी टेट। तो ये कुछ एलिजिबिलिटी होती है, मतलब बीएड करना या बीटीसी करना या डीएलएड करना केवल ये कंफर्म नहीं कर देता कि आप एक टीचर बन गए हैं। आपको उस स्टेट का, जैसे अगर यूपी की बात करें तो यूपी टेट स्पेशली क्वालिफाई करना होता है। अगर आप पूरे जगहों पे बात करें तो सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी सी टेट पास करना पड़ता है। तो ये तो हो गया ये ऑप्शन। टीचिंग का ऑप्शन थोड़ा काफ़ी ज़्यादा चीज़ें उसमें आती हैं, तो अगर आपको लगेगा अगर इस पर मुझे और कुछ बताना हो तो आप मुझे बताएंगे तो उसका अलग से एक वीडियो बना देंगे। अभी तो फ़िलहाल इतने के लिए ये सारी चीज़ें हो गई, इतना ऑप्शन ठीक है। और कुछ देखते हैं। देखिए कुछ लोग पहले से ही मन में रखे रहते हैं कि हमें पीजीटी ही बना बनना है, मतलब इलेवन ट्वेल्थ वालों को ही पढ़ाना है, तो वो एक दिमाग में लगा सकते हैं कि वो एमएससी एड कर सकते हैं। एमएससी एड मतलब एमएससी के साथ साथ ही एजुकेशन, ठीक है, बीएड विद एमएससी दोनों एक साथ हो जाता है। तो ये उनका टोटल जो जैसे एमएससी दो साल का, और अगर अलग अलग करेंगे तो एमएससी दो साल का और बीएड दो साल का, चार साल हो गया। लेकिन अगर एमएससी एड करेंगे जिनको केवल टीचर ही बनना है तो उनका तीन साल में ही कन्वर्ट हो जाता है, थ्री इयर्स में ही। और अलग अलग करेंगे तो एमएससी अलग दो साल का और एजुकेशन अलग दो साल का, तो इसमें भी ये लोग कर सकते हैं। और जो लोग पीजीटी दे सकते हैं, जाहिर सी बात है वो टीजीटी भी दे पाएंगे अगर उनके पास बीएड है तो। यूपी में अभी तक एलिजिबिलिटी ये थी कि पीजीटी का एग्जामिनेशन अगर आपको देना है तो केवल एमएससी ही रिक्वायरमेंट था, और टीजीटी के लिए BSc और बीएड। लेकिन अब हो सकता है नेक्स्ट जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी जिस पे आप लोग आते हो उनके लिए पीजीटी में भी बीएड और टेट अनिवार्य कर दिया गया है, उनको भी देना पड़ेगा। फिलहाल आगे बढ़ते हैं। अगर किसी किसी को करना हो, जैसे BSc कर लिया आपने, आपको मन है एमटेक करने का, तो आपको पहले एमएससी करना पड़ेगा, तब आप एमटेक भी कर सकते हो, ठीक है। ये भी एक ऑप्शन है, एमएससी प्लस एमटेक भी हो जाता है, ठीक है, ठीक है, इतना एमटेक भी कर सकते हैं। और सुनिए, अब बात आ रही है एमएससी एमएससी की, ठीक है। एमएससी कैसे करना है, बहुत तरीके हैं एमएससी करने के। क्या सबसे एक जो बड़ा ही ज़बरदस्त तरीका है आईआईटी जैम क्वालिफाई करने का। आईआईटी जैम बहुत लोग तैयारी कर भी रहे होंगे, ठीक है। एमएससी फिज़िक्स करना है तो आईआईटी जैम, और एक और एग्जामिनेशन आपने देखा होगा, उसके बारे में बताऊंगा, मैं मैथमेटिक्स के बारे में बता रहा हूँ स्पेशली। तो एमएससी आईआईटी जैम आपने क्वालिफाई किया, फिजिक्स का भी होता है, उसके थ्रू आप आईआईटी से एमएससी करते हो, सिंपल सी बात है। आईआईटी से मैंने दिया था, मेरी और एआईआर थ्री ट्वेंटी थी, ठीक है। आप ये भी दे सकते हो, साथ ही साथ आप क्या और दे सकते हो, T I F R, Tata Institute of Fundamental Research, मतलब ये जो आपका मुंबई में आपका समुद्र के किनारे बना हुआ है, टाटा वालों का है, अच्छा खासा एग्जामिनेशन इसका भी होता है, ठीक है। इसके थ्रू भी आप कर सकते हो, फंडामेंटल रिसर्च के थ्रू ये सिखाते हैं आपको। इसके अलावा चेन्नई मैथमेटिकल इंस्टीट्यूट, अगर मैथ्स की बात करूँ मैं, फिजिक्स के लिए भी कुछ चीज़ें होंगी, C M I Chennai mathematical institute, वहाँ से भी आप मास्टर कर सकते हो। या फिर इसके अलावा एक और नाम है मेरे जहन में, दो नाम और है, I A S Indian Academy of Sciences, वहाँ से भी कर सकते हो। एक और नाम है मेरे सामने, आईसर, आई I S E R, मतलब Indian Institute of Science Education and Research, ठीक है, आईसर, जो कि भुवनेश्वर में इसका मेन ब्रांच है, और बाकी कई सारे हैं, भोपाल है और अपना जितने मतलब उस साइड में जहाँ पे आई आई टीज़ नहीं हैं वहाँ पे आईसर अपनी भूमिका निभाता है। आई आई टीज़ से भी सबसे ऊपर आईसर है, सबसे ऊपर Indian Institute of Science Education and Research Bengaluru, जो कि बेंगलोर में। ये सारे के सारे आपको स्पेशली MSc कराते हैं और नो डाउट बहुत टॉप लेवल की MSc कराते हैं। आपकी जो आई I T jam की जो कॉपी होती है अगर वो अच्छी है तो you can simply give a simple you know interview. वैसे तो इनका रिटर्न एग्जामिनेशन होता है सी एम आई का, लेकिन अगर आपकी आई I T jam में अच्छे स्कोर हैं तो आपका सी एम आई में सिलेक्शन बहुत पक्का हो जाता है। टी I F R अपना अलग से एग्जामिनेशन कराता है, जिसके लिए आपको उसका मेंस देने के लिए, एक्चुअली मैं, आ, मैं मेंस देने गया था इसका, मैंने प्री क्वालिफाई किया था। मेंस के लिए आपको मुंबई जाना पड़ता है और वो बहुत ही अच्छा इंटरव्यू लेते हैं। 45 मिनट्स तक का इंटरव्यू लिया गया था हमारा फ़िलहाल। तो जाहिर सी बात है अगर इतना अच्छा है तो टाइम तो लेगा ही। तो ये सारे तरीके हैं आपके MSc करने के। विद मैथमेटिक्स के बारे में मैंने बता दिया आपको, फिजिक्स का चाहिए होगा तो आप फिजिक्स का बताएगा, स्पेशली एक वीडियो में कर, कवर करवाना मुश्किल होता है। इतनी बात क्लियर हो गई अभी तक की। अच्छा, कुछ लोग एम बी ए करने को सोच रहे होंगे, है ना, तो आप सिंपली एक बात बताऊँ आपको, आप BSc के बाद एम बी ए कर सकते हैं। मतलब कोई भी Graduation के बाद आप एम बी ए कर सकते हो। जैसे BSc किया आपने, अगर मैंने एम बी ए करने का, आप एम बी ए कर सकते हो टू इयर्स का। BSc के बाद आप एम सी ए भी कर सकते हो, सब्जेक्ट टू कि आपका टेंथ इलेवन ट्वेल्थ जो भी है, आपने टेंथ और ट्वेल्थ में क्या होना चाहिए, कंप्यूटर होना चाहिए, तभी आप एम सी ए कर सकते हो, नहीं तो कोई मतलब नहीं है। क्योंकि इलेवन ट्वेल्थ तक ही आप जो भी बच्चे होते हैं वो कई सारे लैंग्वेजेस सीख लेते हैं, like Java, Python, C, C double plus, C sharp, ऐसे टाइप की, ठीक है। और आप BSc के बाद एम ए भी कर सकते हो, मास्टर ऑफ आर्ट्स, ठीक। लेकिन बस एक चीज़ नहीं कर सकते, क्या, एम कॉम नहीं कर सकते। कुछ कुछ चीज़ें हैं जो नहीं कर सकते क्योंकि वो सिंपल सा अलग हो जाता है, क्योंकि फील्ड अलग हो जाती है, ये आप नहीं कर सकते, एम कॉम नहीं कर सकते, ठीक। इतना क्लियर है। बाकी एक और इसके बाद ऑप्शन सिंपल सा, अगर आपको BSc के जस्ट बाद ही आपको प्रिपरेशन करनी है गवर्नमेंट एग्जामिनेशन की, तो वो भी है सेक्टर। BSc के बाद सीधे सीधे आप Graduation जो भी आप ये कर रहे हो, गवर्नमेंट एग्ज़ाम अगर प्रिपेयर कर रहे हो, तो क्या क्या ऑप्शन है आपके पास। ऑप्शन देखिए, सबसे पहला तो है आपका, सबसे पहला जो मैं सबसे ऊपर रखता हूँ जिसे डिफेंस। डिफेंस एग्ज़ाम में Graduation के बाद आप सीडीएस दे सकते हैं। वैसे ट्वेल्थ के बाद एनडीए बोलते हैं जिसे, उसे ही Graduation के बाद सीडीएस बोलते हैं, कंबाइंड डिफेंस सर्विस है। अब कंबाइंड डिफेंस सर्विस में कई सारे एग्ज़ाम्स हैं, जैसे मान लो इसके खुद के ये कहाँ कहाँ आपको भेज सकता है, एफ कैट में भेज सकता है, air force common admission test. आपको पता पता चलना चाहिए कि एफ कैट भी मैंने क्वालिफाई किया था और मुझे जाना था इसका एसएसबी देने के लिए, तो ये बहुत दूर पड़ा था and it was the time when the corona is on its peak, तो मैं नहीं जा पाया। इसका रिटर्न मैंने क्वालिफाई किया था, मेंस बस देने जाना था, ठीक है। एक अफकैट होता है आपका, उसके बाद आपका I M A Indian military academy, उसके बाद आपकी नेवी में आ जाता है ये, मतलब आपको सी डी एस क्वालिफाई करके इन सब में से कोई एक चूज़ करना पड़ता है, ठीक है। और आप नेवी तो लिख हाँ ठीक, तीनों के दिन हो गए, जल थल वायु, ठीक। इसके अलावा Graduation के साथ साथ आप coast guard, C D, coast guard जो तट रक्षक होते हैं उन, ये भी एक तरीके से डिफेंस सर्विस ही है, लेकिन थोड़ी सी अलग होती है। इसमें आपको लड़ाई नहीं करनी होती है, आपको सिर्फ you know चीज़ें तट की रक्षा करनी होती हैं। अच्छा, इसके अलावा एक प्राइवेट भी मर्चेंट नेवी आती है, ठीक है। मर्चेंट नेवी में आपको ट्वेल्थ में पीसीएम चाहिए होता है और कुछ परसेंटेज चाहिए होते हैं। हालांकि ये तो कोर्स फ़िलहाल प्राइवेट की तरह होता है, तो नौ दस लाख रुपए लग जाते हैं इसमें मर्चेंट नेवी। और छः महीने आपका शिप पे आप रहते हो और छः महीने की आपकी छुट्टी होती है, सैलरी आपको पूरी मिलती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे दिन और रात दो काउंट होते हैं, तो छः महीने कुल मिला के बारह महीने काउंट हो जाते हैं, तो पूरी सैलरी मिलती है, सैलरी अच्छी होती है। तो ये आपका डिफेंस का सीन है तुरंत BSc के बाद तैयारी करने का। और देखते हैं, और अगर उसके अलावा कंपटीशन कंपटीशन की बात करूँ, अगर कंपटीशन के तौर पे आपने डिफेंस के बारे में बात कर ली, उसके बाद बहुत ही एक फेमस कंपटीशन आपको ज़्यादा सुनने को मिलता होगा, एसएससी, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। तो स्टाफ है तो सबसे टॉप लेवल की जो जॉब है इसकी Graduation के बाद, जैसे सीजीएल बोलते हैं, कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल, जिसमें आपको Graduation चाहिए होता है, जो कि आप BSc, बीए या बीकॉम कुछ भी होंगे, तो क्लास ये आपका Graduation को लेता है और बहुत अच्छी एक ऑफिसर लाइक जो जॉब होती है वो आपको मिलती है, like income tax income tax officer, C I C B I में मिली या कुछ ऐसा ना, तो अली मतलब जो बड़ी बड़ी पोस्ट होती हैं जो भी स्टाफ में, वो सारी आपको पोस्ट मिलती हैं। अच्छा, उसके बाद आता है ट्वेल्थ वाला जो है, ट्वेल्थ पास आप लोग तो सभी लोग हैं फ़िलहाल, तो आप लोगों ने सी एच एस एल दे सकते थे आप लोग, कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल। तो ये क्या होता है, ये थोड़ा सा अब जैसे वो थोड़े से ए लेवल वाले हैं तो ये बी लेवल वाले होंगे, ठीक है। उसके बाद बहुत और ही बेकार जो टेंथ पास करके एम टी एस होता है, मल्टीटास्किंग सर्विस। मल्टीटास्किंग सर्विस तो आप समझ सकते हो कि जब टेंथ पास मांगा तो किस तरीके की जॉब होगी, है ना। कुछ भी वर्क हो सकता है, लाइक फ़ोटो कॉपिंग, फाइल की यहाँ से वहाँ तक you know बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। बहुत मुझे मुझे नहीं ठीक लगती वैसे ये एम टी एस वाली जॉब फ़िलहाल। और इसके बाद एक ऑप्शन और आता है अपना बैंक, बैंक का एग्जामिनेशन। ऐसा ज़रूरी नहीं है आपने कॉमर्स से पढ़ा हो तभी आप बैंक का एग्ज़ाम दे सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। आप चाहे वो साइंस साइड के हो, चाहे आप कॉमर्स के हो, चाहे आर्ट साइड के हो, आप बैंक का एग्ज़ाम दे सकते हैं। जैसे कुछ एग्जामिनेशन है, पीओ, बैंक पीओ सुना होगा आपने, प्रोबेशनरी ऑफिसर, बहुत अच्छी सैलरी होती है, बहुत अच्छी पोस्ट भी होती है। क्लर्क्स, उसके जो आप बैंक में जाते होगे देखते होगे कैशियर बैठा है, कोई फॉर्म लेने वाला है, कोई ऐसा वैसा, तो वो सारे के सारे क्लर्क में आ जाते हैं। प्यून, गार्ड साहब बैठे रहते बाहर प्यून टाइप के, वहाँ पे भी एमटीएस की वही व्यवस्था है जैसे कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में है, ठीक है। उसके बाद आता है अपना रेलवेज़। रेलवेज़ रेलवेज़ तो वैसे सेंट्रल की जॉब है, बहुत ही अच्छी जॉब मानी जाती है, तो इसमें भी कई सारी चीज़ें हैं। रेलवे में आरपीएफ मिल जाती है आपको, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स मिल जाती है। वहाँ पे भी आपके जो ऑफिसर्स हैं लाइक जो बाबू बैठे होते हैं, टिकट जगह टीसी हो गया, टीटी हो गया, ऐसे कई सारे इसमें भी आपके एग्जामिनेशन अलग अलग टाइप के होते हैं, ठीक है। इसके बाद एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा, जो लोग Graduation के साथ साथ एक और कंपटीशन देते हैं, जो कि Graduation यानी कोई भी Graduation हो, ज़रूरी नहीं BSc ही हो, कोई भी Graduation, ठीक है। Graduation के साथ साथ या Graduation के जस्ट बाद लोग यूपीएससी की तैयारी करने को सोचते हैं, ठीक है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। वैसे तो ये बहुत सारे एग्ज़ाम कराती है यूपीएससी अपने ही आप में, जैसे गवर्नमेंट जो आपका कॉलेज है, इंटर कॉलेज, जैसे आपका गोरखपुर में जुबली है, वो पूरी तरीके से सरकारी, तो वहाँ के जो लेक्चरर्स हैं उनकी भी जो एग्जामिनेशन होती है वो यूपीएससी करवाती है। यूपीपीएससी एक और है, यूपीएससी तो जान ही रहो, एक यूपीपीएससी भी जान लो। ये स्पेशली पीसीएस का एग्ज़ाम कराती है और ये आपकी स्पेशली आईएएस का एग्ज़ाम या यूँ बोल लो, वैसे और भी एग्जामिनेशन है, स्पेशली मैं इन्हीं की बात कर रहा हूँ। तो ये आपका यूपीपीएससी जो है वो गवर्नमेंट जो इंटर कॉलेज होते हैं उनके लेक्चरर की भी पोस्ट को फिल करती है। यूपीएससी में बहुत ही फेमस पोस्ट है आपकी आईएएस और आईपीएस, आईएफएस। स्पेशली जो आईएफएस होते हैं वो साइंस साइड वाले ही होते हैं, ठीक है। अब आईएएस, आईपीएस, आईएफएस की बात करें तो इसमें आपको पता है pre plus mains plus interview. Interview का सीन तो आप समझ ही रहे होगे, you must be a bold applicant, bold होना चाहिए आपको अपने आंसर्स। कई सारी जो वैल्यूज़ होती हैं लाइक साइकोलॉजी में आप बहुत अच्छे होने चाहिए, आप टू द पॉइंट होने चाहिए, आप अपने आंसर्स पे डगमगाने नहीं चाहिए, वो सारे इंटरव्यू की तो प्रिपरेशंस हैं। प्री और मेंस, प्री में आपको पता है दो पेपर होते हैं, एक आपका G S one, G S two. G S one आपका सिंपली सारी की सारी जो history, history, geography, economy, polity, environment, management, बहुत सारी चीज़ें हैं, और जी के, वो सारी चीज़ें उसमें होती हैं। फिर आपका जो मेंस होता है, इसमें एक और पेपर था जी एस वन और G S two. G S two जो होता है सी सेट होता है। सी सेट में आपकी English, Hindi, maths, reasoning class tenth level तक की आती है। उसके बाद जैसे आप लोग सोचते हो हिंदी और इंग्लिश मीडियम वाले की बात हो रही है, तो दोनों ही मीडियम में दिया जा सकता है। मेंस में जो आप आपके एग्जामिनेशन होते हैं अलग अलग, हिस्ट्री का अलग, ज्योग्राफी का अलग, वो सब आप चाहो तो सारे के सारे इंग्लिश में दे दो, बस एक हिंदी का ऐसे का पेपर कंपलसरी होता है इंग्लिश मीडियम वालों के लिए, और जो हिंदी मीडियम वाले हैं वो सारे एग्जामिनेशन हिंदी में दे सकते हैं। उनको लगता है कि जो उनका ऑप्शनल होता है वो ऑप्शनल वो चाहे तो इंग्लिश में भी दे सकते हैं और हिंदी में भी दे सकते हैं। और इंटरव्यू का अलग से आपसे पूछा जाता है कि आप इंग्लिश में देना चाहोगे चाहे हिंदी में देना चाहोगे। जब मेंस आप क्वालिफाई करते हो तो उसके बाद फॉर्म भरना होता है, तो आपको वहाँ पे मोड ऑफ इंटरव्यू फिल करना पड़ता है, तो आप हिंदी या इंग्लिश जिसमें चाहें उसमें दे सकते हैं, तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद एक ही सेक्टर बचता है जिसे हम प्राइवेट सेक्टर बोलते हैं, ठीक है। प्राइवेट में सैलरी बहुत अच्छी हो सकती है अगर आप मेहनत मेहनत कश हैं, नहीं तो अगर नहीं है तो प्राइवेट भी आपके लिए बेकार है। तो और उसके बाद एक और बचता है फ्रीलांसिंग, जो कि हम लोग यूट्यूब पे करते हैं। इफ़ यूट्यूब पे आप बहुत कुछ कर सकते हैं, किसी को पढ़ा सकते हैं, कोई कला दिखा सकते हैं, है ना, कुछ भी कर सकते हैं। वो फ्रीलांसिंग है, उसको उसके लिए आपको स्पेशली किसी तरह के सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट नहीं होती। जैसा कि अभी बाकी जितने भी चीज़ें मैंने बताई सब में कोई ना कोई सर्टिफिकेट, किसी में टेंथ, किसी में ट्वेल्थ, किसी में ग्रेजुएशन, किसी में मास्टर्स चाहिए होता है। तो ये सारी चीज़ें थी जो मुझे लगा आपको बतानी चाहिए। इसमें जो भी कन्फ्यूजन हो आप पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो जो हम लोग पढ़ रहे हैं उसकी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपके अपने प्यारे से चैनल mathvath पर। Thank you.